Hi guys, welcome back to my channel breakfast to dinner recipes. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ shivratri स्पेशल recipe, जिसमें हम बनाएंगे sabudana chilla, जो कि बहुत ही आसानी से कैसे बनेगा मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कटोरी साबूदाना लिया था, इसको मैंने सोक करके रख दिया है दो घंटे के लिए। हम इसमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करके सोक करेंगे। अगर हम खिचड़ी बनाते हैं तो हम साबूदाने को थोड़ा कम पानी में सोक करते हैं, जिससे हमारी जो खिचड़ी है वो खिली खिली बनती है। बट हमें यहाँ पे चीला बनाना है तो साबूदाने को ग्राइंड करना है। तो मैंने भिगो के रखा था दो घंटे के लिए। अब दो घंटे हो गए हैं, तो यहाँ पे जो हमारा साबूदाना है अच्छे से गल गया है। तो अब हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे ना, साबूदाने को एक ग्राइंडर में डाल लेंगे पानी निकाल के, और इसमें आधा कप पानी डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने साबूदाने को साइड में रखा है। उसके बाद में हम एक आलू लेंगे। यहाँ पे मैंने बॉयल मीडियम साइज़ का एक आलू लिया है और उसको अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब देखिए ये जो हमारा साबूदाना था अच्छे से ग्राइंड हो गया है। तो अब हम इसको इस आलू के साथ डाल देंगे और यहाँ पे हमें एक बैटर रेडी करना है। तो हमने इसके साथ में कुछ मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने डाला आधा चम्मच जीरा और यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग, हरा धनिया बारीक कटा हुआ और मिर्च को बारीक चॉप करके यहाँ पे ऐड कर दिया। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब अगर आप चाहें तो इस बैटर का भी चीला बना सकते हैं, बट ये थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें। तो हम मैं क्या करूँगी, जिससे हमारा चीला थोड़ा जल्दी बन जाए, अच्छे से बाइंडिंग आ जाए, उसमें मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून kuttu aata ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने इसमें kuttu aata ऐड किया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। जब ये हमारा जो सारे ingredients हैं अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे। तो आप इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल लम्स नहीं होने चाहिए इस बैटर में। और देखिए हमारा जो बैटर है बिल्कुल रेडी है। तो हम इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे। तब तक हम यहाँ पे एक chutney बना लेते हैं। तो हम यहाँ पे मूंगफली की chutney बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी से या फिर आधा कप मूंगफली ली है और उसको मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है। यहाँ पे हमने कोई भी ऑयल वगैरह नहीं डाला है, सिंपली हमें यहाँ पे मूंगफली को रोस्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो गई है। उसके बाद थोड़ा सा छिलका उतार देंगे। फिर अगर नहीं भी छिलका उतारेंगे तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम ऐसे भी उसको ग्राइंड कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा हरा धनिया, जीरा और उसके बाद में यहाँ पे मैंने लिया है imli pulp. अगर आपके पास imli pulp नहीं है तो आप यहाँ पे दही या फिर नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं। और हरी मिर्च और फिर सेंधा नमक डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। आप इसमें थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और अगर आपको chutney थोड़ा सा की कंसिस्टेंसी थोड़ी थिन चाहिए तो आप यहाँ पे और पानी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी chutney जो है वो बिल्कुल बन के रेडी है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी chutney लगती है। हम इसमें कोई भी तड़के वगैरह का यूज़ नहीं करेंगे chutney में। अब देखिए हमारा बैटर यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट एकदम रेडी है। तो अब हम इससे चीले बनाएंगे। तो चीले बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक नॉन स्टिकी तवा लिया है, उसको ग्रीस कर लिया है घी से और यहाँ पे हमने जो बैटर था वो इस तरीके से स्प्रेड कर दिया है।
अब इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे दो मिनट के लिए और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे। उसके बाद में यहाँ पे तो चारों तरफ से हमने लगाया है घी और फिर इसको देखिए पलट देंगे। बिल्कुल रेडी है हमारा जो चीला है पलटने के लिए। अब इसको देखिए कितना अच्छा ऊपर से क्रंची बना है हमारा चीला और अंदर से एकदम सॉफ्ट है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। इस तरीके से हम बाकी अपने चीलों को भी बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे जो सारे चीले हैं वो बन के रेडी हो जाएंगे इस तरीके से। और ये जो चीले हैं ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में और kuttu ka aata डालने से ये बहुत जल्दी बन जाता है। अगर आप kuttu ka aata नहीं ऐड करेंगे तो ये थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा बनाने में चीलों को। देखिए कितने सॉफ्ट हमारे चीले बन के रेडी हुए हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे भी हैं, साथ में टेस्टी भी बहुत हैं। और जो chutney मूंगफली की मैंने बनाई है ना, आप उस chutney को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इन चीलों के साथ में chutney. और घर में सबको बना के खिलाइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। ज़रूर आप एक बार से ट्राई कीजिएगा चीले की रेसिपी। और मैं आपको दिखाती हूँ तोड़ के ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट हमारा चीला बना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। डेफिनेटली एक बार ट्राई करेंगे तो फिर आप हर fast में इसी चीले को बना के खाएंगे, क्योंकि ये इतना टेस्टी लगता है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो,
तो आप भी shivratri में इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और सबको खिलाइएगा, खुद भी खाइएगा। हर हर महादेव।